ओम शांति। 26 फरवरी। बाबा अपने बच्चों में बहुत बल भर रहे हैं। तुम सभी रूहानी योद्धे हो, क्षत्रिय हो, रूहानी क्षत्रिय। तुम्हारी युद्ध माया से है, तुम्हें इस माया पर विजय पानी है। इसके लिए बाबा तुम्हें योग सिखाते हैं। योग बल से तुम माया पर विजय पाते हो। जितना जितना योग बल बढ़ाते जाएंगे, माया पर तुम्हारी जीत होती जाएगी। बाबा कह रहे पहले मल युद्ध होते थे, दो के आमने सामने हरा देते थे दूसरे को, विजय हो जाती थी। तुम्हारा भी माया से मल युद्ध है। सवेरे उठकर बहुत अच्छा अभ्यास करो आत्माभिमानी होने का। बाबा से मीठी मीठी रूरिहान करो, महिमा करो, बाबा आप कितने मीठे हो। तो ऐसा अभ्यास करते करते तुम्हें ताकत आती जाएगी। माया ने जो तुम्हारी ताकत छीन ली है, वो ताकत फिर से योग बल से तुम में आती जाएगी और तुम इस माया पर विजयी होते जाओगे, विजयी रतन बन जाओगे। जो माया पर विजय प्राप्त कर लेते हैं वही विष्णु की माला बनते हैं। ये 108 रतन। बाबा कह रहे भले 8 और 108 इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन और भी बहुत सारे रतन हैं। इन 108 रत्नों की माला को विष्णु की माला कहते हैं। यही 108 विष्णुपुरी में राज करते हैं। बाकी सतयुग और त्रेता युग में अनेक प्रिंस प्रिंसेज होते हैं, दुनिया बहुत बड़ी हो जाती है, वो माला लंबी हो जाती है, वो 16,108 की हो जाती है। लेकिन तुम ब्राह्मणों की माला नहीं बनती, क्योंकि आज बहुत अच्छे हैं, कल गिरती कला में आ गए, कोई बाबा को छोड़ ही गए, बहुत अच्छे अच्छी आत्माएं किनारा कर गए बाबा से, माया से हार खा ली। अंत में तुम्हारी ये माया पर विजय हो जाएगी और तुम माला के मण के लायक बन जाओगे। याद दिला रहे हैं बाबा, तुम आत्माएं एक्टर हो, इस शरीर में बैठकर अपना अपना पार्ट बजाती हो। मैं supreme actor, hero actor, director हूँ, मैं सबसे बड़ा एक्टर हूँ, मेरी गद्दी भी सबसे ऊपर है परम धाम में। आज बाबा ये शब्द बोल रहे हैं, तुम नीचे नीचे रहते हो। पहले शिव बाबा फूल, फिर मेरुदाने, फिर बाकी 108 रतन।
तो बाबा कह रहे तुम एक्टर हो, ये याद रखो। तुम्हें पार्ट मिला हुआ है, ये पार्ट अविनाशी है। किसी को छोटा पार्ट, किसी को बड़ा पार्ट। कोई कहेंगे मैं गवर्नर हूँ, कोई कहेंगे मैं डायरेक्टर हूँ, कोई कहेंगे मैं इस फिल्म में एक्टर हूँ। ये सब तुम्हें पार्ट मिले हुए हैं। एक का पार्ट न मिले दूसरे से, और तुम्हारे पार्ट ये अविनाशी हैं, अदली बदली इसमें नहीं होती कि इस बार उसको ये पार्ट दे दिया जाए या उसको ड्रामा से निकाल दिया जाए। ड्रामा से कोई निकल ही नहीं सकता। तो बाबा बहुत अच्छा बल सभी में भर रहे हैं और माया पर तुम्हें विजय प्राप्त करनी है। इसकी बार बार हमें जैसे चैलेंज कर रहे हैं कि माया भी बहुत पावरफुल है। मैं आता हूँ कलयुग के अंत में। तुम पूछ सकते हो सतयुग में लक्ष्मी नारायण का राज था, इससे पहले क्या था? जरूर कलयुग होगा, संगम युग आया होगा और भगवान ही आकर संगम युग पर ज्ञान देंगे, सतयुग में नहीं देंगे। अगर शुरू में ज्ञान दें तो अंत का ज्ञान कैसे देंगे? शुरू में ज्ञान दें तो चौरासी जन्मों की कहानी कैसे सुनाएंगे? तो एंड में आते हैं, इनको भी कहते हैं ब्रह्मा को, ये ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर हैं। तुम सब ब्राह्मण इनकी संतान हो। मैंने ये रुद्र ज्ञान यज्ञ रचा है, इसमें तुम ब्राह्मण आए हो, पवित्र बन रहे हो और पवित्र बना रहे हो। इस रुद्र यज्ञ से ही विनाश ज्वाला प्रकट होगी। इस रुद्र यज्ञ में सारा संसार स्वाहा हो जाएगा। तो मैंने ये यज्ञ स्वर्ग की स्थापना के लिए ही रचा है। तो तुम पूछो इन लक्ष्मी नारायण ने ये राज कैसे पाया था, किसने इनको ये राज दिया था, कब दिया था? फिर ज्ञान सुनाओ कि संगम युग पर भगवान ने आकर, ज्ञान के सागर ने आकर, जो ज्ञान का सागर है, सृष्टि का बीज है, पवित्रता का सागर है, पतित पावन है, तो पतित पावन है तो पतित दुनिया में आएगा। ज्ञान का सागर है तो आकर अवश्य ज्ञान सुनाएंगे ना। ज्ञान ही न सुनाए तो ज्ञान का सागर कैसे? दुख हरता सुख करता है। तो मैं आकर सभी के दुख हर लेता हूँ, सुखमयी सृष्टि की स्थापना कर देता हूँ। तो तुम सभी बच्चे दूसरों को ये ज्ञान दो।
जो भाषण में होशियार हैं उनको बहुत खुशी रहती है। एक से होशियार दूसरा, दूसरे से होशियार तीसरा। बाबा ने हंसी में एक शब्द कहा, आगे चलकर तुम मेल ट्रेन बन जाओगे। मामा भी देखो स्पेशल मेल ट्रेन है ना, यानी बहुत अच्छा भाषण करती थी मामा। उमंग भर रहा है परम शिक्षक अपने बच्चों में। तुम्हें खुले दिल से भाषण करना है, निर्भीक होकर सबको बाप का परिचय देना है। वो कौन है संसार में, यही तो सब भूल गए। सर्वव्यापी कह दिया, बात ही पूरी हो गई, ग्लानि हो गई, नीचे उतरते आए। अब तुम्हें सबको बताना है भगवान कौन है, वो कब आता है, किसके तन में आता है और आके क्या करता है, मनुष्य को कैसे देवता बना देता है। फिर फिर बाबा कह रहे हैं बच्चे आत्माभिमानी होने की प्रैक्टिस करो। सतयुग में तुम आत्माभिमानी थे, वहां तुम्हें इतना ज्ञान रहता था मैं आत्मा हूँ, ये शरीर छोड़ के दूसरा लेती हूँ। लेकिन अब संगम युग पर तुम्हें आत्माभिमानी होने की संपूर्ण प्रैक्टिस करनी है। इससे ही तुम माया पर विजयी होते जाओगे। वरदान है देह अभिमान और देह की बदबू से मुक्त रहने वाले परियों के लोक के यानी परिस्तान के निवासी बनो। बहुत सुंदर शब्द है। तो ये देह और जो देहभान में रहते हैं उनके अंदर जैसे देह की बदबू रहती है, तुम्हें इससे न्यारे रहना है। मैं आत्मा हूँ, मनुष्य नहीं हूँ। जो देह अभिमान में है वो मनुष्य है। कहा जाता है कि देवलोक में, इंद्रप्रस्थ में केवल परियां रहती हैं, मनुष्य वहां नहीं जा सकते। मनुष्य माना जो देह अभिमानी है, परिया माना जो आत्माभिमानी है। तो तुम आत्माभिमानी बनो तो तुम उस परियों के लोक के वासी बन जाओगे। स्लोगन है अपने तन मन धन को सफल करने वाले वे ही सच्चे समझदार हैं। भगवान ने यज्ञ रचा है, सब खजानों को भी सफल कर दें, तन मन धन को भी सफल कर दें, तो भगवान कहेगा तुम सच्चे समझदार हो। तो आज सारा दिन हम पांच स्वरूपों का अभ्यास करेंगे। उसमें आत्मा भी आ गया, भविष्य का स्वरूप भी आ गया, फरिश्ता स्वरूप, पूज्य स्वरूप। हर घंटे में एक बार अपने को स्मृति में दिला देना, बहुत अच्छी अनुभूति होगी। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.